Hello students, welcome to CAD CAM solutions. तो आज हम यूनिग्राफिक्स का एक ये मॉडल बनाने वाले हैं। इसके अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास इसकी फुल डायमेंशन है। आ, ये मॉडल है, आ, ये इसका टॉप व्यू है, ये इसका साइड व्यू है और ये एक सेक्शन व्यू है इसका, ठीक है ना। ये ए, ए वाला सेक्शन है। तो ये वाला हम लोग इसमें आज पार्ट बनाने वाले हैं। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और इस इस वाले ट्यूटोरियल के साथ आपको थोड़ा सा यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स पार्ट है वो बनाने में आसानी होगी, वो सीखने में मदद मिलेगी। जो भी बिगिनर्स हैं या जो भी सीख रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा मॉडल है, वो इसको ट्राई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें स्केच बनाने की भी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। फाइल में चलते हैं, न्यू एक पेज उठाते हैं, नया पेज लेते हैं। आप इसको नाम डाल दीजिए, सेव कर दीजिए कहाँ पे इसको सेव करना चाहते हैं और इसको ओके कर दीजिए, ठीक है ना। ओके करने के बाद क्या करना है आपको, ये वाला पार्ट बनाना है। तो ये वाला पार्ट हम लोग बनाते हैं। ये वाला प्लेन मैं यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और इसे कर देंगे ओके। ओके करने के बाद आप इसको बनाना स्टार्ट कीजिए। ये सिर्फ मैं इतना पार्ट बनाऊँगा और इसको मिरर कर दूँगा, ठीक है, और यहाँ से इसको बनाते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से मैंने ये बना दिया। और इसके बाद अब इसे हम लोग करेंगे डायमेंशन, ठीक है ना। डायमेंशन क्या है मेरे पास यहाँ पर 95 एम mm यहाँ पर डायमेंशन है टोटल, तो ये 95 का हाफ हो जाएगा, 95 डिवाइड बाय 2, ठीक है। उसके बाद क्लोज़ करेंगे। ये वाली जो एक हाइट है ये मेरे पास यहाँ पर 12 दी हुई है, तो यहाँ से हम इसको कर देंगे 12। उसके बाद बारी आती है अंदर वाले पार्ट की। इसकी जो टोटल हाइट है ये 80 एम एम है, ठीक है ना। और यहाँ से होल का 75 है और ये पूरा यहाँ से यहाँ तक यहाँ पर 80 डायमेंशन है। तो यहाँ से चलते हैं और लीनियर डायमेंशन लेते हैं और इसमें हम लोग वर्टिकल सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से और ये वाला पॉइंट मेरे पास हो जाएगा 80 एम एम का, ठीक है। 80 एम एम का बनाने के बाद यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर देना। लाइन ड्रॉ करने के बाद इसको हम लोग यहाँ पर मैच कर देते हैं, लगभग इतनी बड़ी लाइन चाहिए मेरे को, और ये इस तरीके से आपको बन जाएगा। उसके बाद बारी आती है, यहाँ पर 95 हो गया, 80 हो गया, और इसके बाद हमने यहाँ पर 75, ठीक है, ये वाला पार्ट रहता है 75 का हाफ कर देंगे। तो यहाँ से चलते हैं लीनियर डायमेंशन में और यहाँ से करते हैं हॉरिजॉन्टल, ये वाला, ठीक है, इसको 75 का हम लोग आधा कर देंगे, ठीक है। यहाँ से इसको करते हैं हम लोग 75, ये है 75 डिवाइड बाय 2 और इसको करते हैं ओके।
ये वाला मैंने कर दिया, यहाँ से कंस्ट्रक्शन लाइन में कन्वर्ट कर दिया। अब इसको हम लोग मिरर करते हैं, तो मिरर करने के लिए यहाँ पर मेरे पास है मिरर कर्व, और इसके बाद आप जाइए और यहाँ से आप कनेक्टेड कर्व ले लीजिए ताकि सारा सेलेक्ट हो जाए एक बार में, और सेंटर लाइन में मिरर कर लीजिए। नहीं हो रहा मिरर क्योंकि सारा वो एक कनेक्टेड हो गया, कोई बात नहीं। दोबारा से हम लोग मिरर कमांड लेते हैं। मिरर कमांड लेने के बाद यहाँ से आप लोग सिंगल कर्व ही रहने दें और वन बाई वन आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपको सेंटर लाइन देनी होगी जिसके अबाउट आप इसको मिरर करना चाहते हैं। ये मिरर हो जाएगा, अप्लाई कर देंगे और कैंसिल कर देंगे। कैंसिल करने के बाद यहाँ से हम लोग इसको करते हैं फिनिश। फिनिश करने के बाद जो हमारा काम रहता है वो ये है कि इसको 18 एम एम हमें एक्सट्रूड करना पड़ेगा, तो 18 एम एम इसको आप लोग एक्सट्रूड कर देना, ठीक है। 18 एम एम एक्सट्रूड ये हो चुका है, ये हमारा बेस फीचर रेडी हो चुका है। स्केच को मैं हाइड कर देता हूँ। अब इसमें मेरे को बनाना है ये वाला पार्ट। देखो इसे बनाने के आपके पास दो तरीके हैं, या तो आप इसको इजी वे में कर सकते हो, 40 एम एम बनाया फिर इसको कुछ कट कर दिया, फिर हमने एक बनाया उसको कुछ कट कर दिया, और फिर एक बनाया उसको कुछ कट कर दिया, ऐसे भी कर सकते हो। या फिर आप एक काम ये कर सकते हो कि इसको हाफ बना लो और एक ही बार में रिवॉल्व कट कर दो। आपके पास में दोनों ही चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो अब मैं इसको यही काम करने वाला हूँ और इसको मैं ओके करता हूँ, ठीक है। ये मेरे पास ऐसे आ गया है। अब इसके लिए एक सबसे पहले मैं एक सेंटर लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। इस सेंटर लाइन को ड्रॉ करके ये 80 एम एम का 40 एम एम इस, इसका सेंटर है, तो इसको 40 एम एम मैं डायमेंशन कर दूंगा ताकि ये प्रॉपर सेंटर में आ जाए। फिर उसके अराउंड इस चा, सार, चारों तरफ इसे बना दूंगा। अब यहाँ से लाइन कमांड लेऊँगा और लेने के बाद अब इसको मैं धीरे धीरे बनाना स्टार्ट करता हूँ। अब जैसा जैसा ये आपको दिखता जाए वैसा वैसा आप इसे बनाते जाना। ये इस तरीके से मैच नहीं होना चाहिए और ये कुछ इस तरीके से आपका बनेगा। ये मैंने रफ बना दिया इसको। अब चलिए इसको डायमेंशन करते हैं। यहाँ पर आपको 40 एम एम दिख रहा है, तो यहाँ से आप लोग चलेंगे लीनियर डायमेंशन और इसको कर देंगे वर्टिकल, और यहाँ से 40 का हम लोग कर देंगे 20। देखो यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ से हम लोग को ट्रिम करना पड़ेगा। यहाँ से ये वाला इसको कर देंगे हम लोग 40 का हाफ हो जाएगा ट्वेंटी एम एम। उसके बाद ये जो अंदर वाला है ये वाला है हमारे पास 31.15 डायमीटर है, ठीक है ना, 31.15 का।
Thirty one point fifteen divide by two. चलिए ये भी हो गया। अभी जो लास्ट वाला है थर्टी फाइव पॉइंट सिक्सटी फोर है, ठीक है। तो यहाँ से और यहाँ तक थर्टी फाइव पॉइंट सिक्सटी फोर को हम डिवाइड कर देंगे टू से, और नाइनटीन पॉइंट थर्टी टू यहाँ तक है, ठीक है ना, यहाँ तक आपका नाइनटीन पॉइंट थर्टी टू है, और ये यहाँ से यहाँ तक आपका छः तो खैर इसकी हाइट है। आप नाइन पॉइंट थर्टी टू लीजिए इस वाले पोर्शन से। तो यहाँ से चलते हैं और लेते हैं हॉरिजॉन्टल, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक nine point thirty two, nine point thirty two आप इसको कर देंगे। इसके बाद आपका बचता है ट्वेल्व, वो पूरे बॉटम से यहाँ तक आपका ट्वेल्व आएगा। इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक आप इसको रख लीजिए ट्वेल्व, ठीक है। ट्वेल्व करने के बाद अब आपके पास में देखिए यहाँ फिलेट भी है तीन का, यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव सेवन का फिलेट भी कर सकते हो। यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन फाइव मैं पहले ही कर देता हूँ और अभी इसे जूम कर कर यहाँ पर फिलेट करते हैं। टेंजेंट करने सिंगल कर्व, अच्छा ये सॉरी ये स्केच वाला आपको फिलेट लेना है। यहाँ से फिलेट लेंगे और थ्री पॉइंट फाइव सेवन एंटर, और यहाँ से ये मैंने कर दिया फिलेट को क्रिएट। पर देखो ये फिलेट है ना काफ़ी बड़ा आ रहा है, तो इसको अंडू करते हैं और इसको यहीं पे छोड़ देते हैं, इसको हम बाद में फिलेट कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए और तो यहाँ कुछ नहीं रहता, और यहाँ पर कांस्टेंट मेरे ख्याल से लगभग लगभग सारा हो चुका है। बाकी एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं। पूरा नीचे से बारह है और ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास ये फिलेट हो जाएगा और ठीक है। तो हमने लगभग लगभग सारा ही कर दिया। यहाँ से फोर्टी एम एम इसका सेंटर आ रहा है। ओके चलिए इसको फिनिश करते हैं। फिनिश करने के बाद सबसे पहले है ना स्केच पर क्लिक करते हैं ताकि हमें हाईलाइट हो जाए। ठीक है जी, हाईलाइट हो गया। अब यहाँ से रिवॉल्व पे जाएंगे, रिवॉल्व पे ये सेलेक्ट हो गया। वेक्टर हमारा ये रहेगा वर्टिकल और ये पूरा 360 रहेगा और सब्ट्रैक्ट रहेगा यहाँ से हमारा बूलियन ऑपरेशन। तो ये हमारे पास में इस तरीके से राउंड कट जाएगा, ठीक है। अब जो ये वाला पार्ट था यहाँ थ्री एम एम का फिलेट आ रहा था, है ना, तो ये जो थ्री एम एम का फिलेट था ये मैं यहाँ से एज ब्लेंड के ज़रिए यहाँ पर लूँगा three point seven five, three point five seven और इसको इस एज पे फिलेट कर दूँगा, तो यहाँ पे एक फिलेट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है।
और चलिए अब स्केच करते हैं इस फेस के ऊपर और इसको करते हैं ओके। ओके करने के बाद इस स्केच के ऊपर एक ये वाला पार्ट हमें बनाना है। इस पार्ट को बनाने के लिए यहाँ पर मैं एक स्केच क्रिएट कर देता हूँ। अब इसका डायमेंशन तो कुछ है नहीं, लेकिन ये चारों तरफ से ना चार चार है, तो आपको चारों तरफ से चार चार एम एम डायमेंशन यहाँ पर देनी होगी। तो मैं इन्फ्रंट ले लेता हूँ, तो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन मैं यहाँ से उठा लेता हूँ और इसको मैं कर दिए चार, मैंने कर दिए चार एम एम डायमेंशन क्लोज। फिर से डायमेंशन लेते हैं, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये चार हो गया, ये वाला और ये वाला, ये हो गया चार, ये वाला और ये वाला हो गया चार। ठीक है, तो आपने ये सब कर दिया। ये करने के बाद आपके पास है ना रेडियस 16 का यहाँ पर ये चारों कोनों पे फिलेट है, तो इसके लिए आपको ये रेडियस 16 का चारों कोनों पे फिलेट की आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी, ज़रूरत पड़ेगी। तो वन बाई वन आप सबको दे दीजिए। ठीक है, वन बाई वन आप सबको दे देंगे तो आपका यहाँ पे रेक्टेंगल क्रिएट हो जाएगा। अब इसको करते हैं फिनिश। फिनिश करेंगे, फिनिश नहीं करना, अभी एक काम और यहाँ पर करना है, इसको इसी स्केच को एडिट कर लेना क्योंकि हमें एक काम और इसके साथ करना है। वो क्या करना है कि हमें एक बड़ा सा यहाँ पर सर्कल भी चाहिए इस सर्कल में, क्योंकि एक तो छोटा सर्कल है जो ये वाला है, ये कि बाहर भी राउंड हो रहा है, ठीक है ना। ये जो बाहर राउंड हो रहा है ना, आप ये थिकनेस देख सकते हो, ये चार एम एम है। ठीक है, ये चार एम एम है तो चालीस में आप चार और ऐड कर लीजिए तो ये फोर्टी फोर का हो जाएगा। ठीक है ना, फोर्टी फोर का हो गया, नहीं ये कुछ थोड़ा सा ज़्यादा होगा, फोर्टी फोर की जगह मेरे ख्याल से फोर्टी एट होना चाहिए। हाँ, अब जाके कुछ ये ठीक है। और इसे क्लोज़ करेंगे क्योंकि आपका चार इधर भी है, चार इधर हो गया आपका, फोर्टी फोर हो गया, ठीक है, और चार ही नीचे की तरफ होगा तो ये आपका हो जाएगा फोर्टी फोर। तो हम लोगों ने यहाँ से इसको कर दिया था 48, तो 48 ठीक है। अब आप इसको करिए फिनिश, और अब फिनिश करने के बाद यहाँ से देखिए टोटल 18 था ना हमारे पास, ये देखिए टोटल 18 थी इसकी हाइट, और यहाँ पर 18 के बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे इस वाले पोर्शन में नीचे से ये है ना छः एम एम है, यानी कि डेप्थ में कटा हुआ है ना, नीचे से छः है, तो 18 में से हम इस इसको छः एम एम लेस कर देंगे तो जो बचा हुआ होगा वो यहाँ पे निकल जाएगा। ठीक है, हमने सेलेक्ट किया और यहाँ से हमने किया 18 माइनस सिक्स, सॉरी एटीन माइनस सिक्स, ठीक है। यहाँ से ऑब्जेक्ट को हमने कर दिया सब्ट्रैक्ट और यहाँ से अप्लाई कर दिया, तो इस तरीके से हमारे पास में पोर्शन बच के आएगा। चलिए पोर्शन बच के आ गया और यहाँ से स्केच लेते हैं और नीचे एक हम लोग यहाँ पर ओके कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक काम करना पड़ेगा, एक आप अपना डाल दीजिए, एक तो ये सेंटर लाइन डाल दीजिए और एक आपको और सेंटर लाइन डालनी होगी इस तरीके से, ठीक है। और एक मैं इसको इस तरीके से डाल देता हूँ। ये मेरे पास देखिए 90 डिग्री का एंगल है, इसको कंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट कर देता हूँ। ये मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। अब ये ना एकदम देखिए उसके है ना सेंटर में आना चाहिए, एक दो लाइन है देखो वर्टिकल भी है थोड़ी सी, लेकिन चार का गैप है इनके बीच में, बाकी का ये फिलेट है, फिलेट करके हम इसको पूरा कर देंगे। तो पहले इसको डायमेंशन करके इसको एडजस्ट कर लेते हैं। एडजस्ट करने के लिए मैं दोनों लाइनें को सेलेक्ट करके और यहाँ पर रख देता हूँ 45, ठीक है। मैंने यहाँ पर इनको 45 रख लिया और ये मेरे हिसाब से ठीक है। 45 और 45 यहाँ पर हमारे पास 90 हो जाएगा, तो ये एकदम सेंटर में आ रहा है इसके, है ना, क्योंकि एक्चुअल में हमें यहाँ पर गैप नहीं दिया हुआ है तो इसलिए हमें ये यहाँ पर करना पड़ेगा। बाकी अगर मैं देखूँ तो इसका सेंटर थोड़ा सा हट के आ रहा है, पूरा एग्जैक्टली नहीं आ रहा है वहीं पे जो सेंटर में आना चाहिए। तो या तो आप इसको 45 कर लीजिए क्योंकि ये गिवन भी नहीं है, तो ये एकदम या तो सेंटर पे है बिल्कुल, है ना। तो सेंटर पे करने के लिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से मैं कमांड लेता हूँ और ये देखिए यहाँ पर है ना कहीं इसका सेंटर ज़रूर आएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से एक कर्व आएगी। हम्म, यहाँ से पहले इसको कोइंसिडेंस कर देते हैं। यहाँ पर मिड पॉइंट और इंटरसेक्शन पॉइंट दोनों हाईलाइट कर लीजिए। हाँ, इसको है ना थोड़ा सेंटर पे इसके रखना ताकि ये आ पाए, क्योंकि फिर अगर ये थोड़ा सा ऑफसेट रहेगा तो बनेगा नहीं, और वैसे भी हमें यहाँ गिवन नहीं है। ये थोड़ा सा देखिए ऑफसेट है, प्रॉपर सेंटर में नहीं है। चलिए इसके बाद अपना बचा हुआ काम कर लेते हैं। एक प्रोजेक्ट कर्व लेते हैं और इसको, इस वाली कर्व को प्रोजेक्ट कर देता हूँ और एक इस वाली कर्व को प्रोजेक्ट कर देता हूँ, ठीक है ना। प्रोजेक्ट करने का फ़ायदा मिलेगा। और यहाँ से देखो ना चार एम एम का गैप है, तो एक ऑफसेट के लिए मैं लेता हूँ यहाँ से और टू रखता हूँ, सिमेट्री ऑफसेट रखेंगे और इस पर क्लिक करेंगे तो आपको दोनों ऊपर नीचे की तरफ आ जाएंगी और इसको अप्लाई कर देना। अप्लाई करने के बाद आपके पास देखिए यहाँ पर आ गया। इसके बाद आपके पास एक हथियार है ट्रिम।
ट्रिम कर दीजिए सेंटर वाले पार्ट को तो ये पूरा ट्रिम हो जाएगा। ये थोड़ा सा यहाँ बचा है पर कोई बात नहीं। ये पूरा यहाँ से इसको ट्रिम करेंगे, ये इसको ट्रिम करेंगे, ठीक है। और यहाँ से बचा हुआ सर्कल है ये ट्रिम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप ये जो लाइन है इन्हें आप एक्सटेंड कर लेना ताकि ये आगे तक मैच हो जाए जाके, और इसको भी आप एक्सटेंड कर लेना, ठीक है। और ये जो बीच की लाइन है ना इसको आप कर देना आ, क्या कहते हैं, कंस्ट्रक्शन लाइन, और इसको आप कर देना फिनिश। अब फिनिश कर लिया तो यहाँ से आप देख रहे हो ना ये जो डॉटेड है ये आठ एम एम तक के आसपास ये उठा हुआ है, ऊपर से छः एम एम है, ठीक है ना। तो अब हम इसको है ना एक्सट्रूड कर लेते हैं, और एक्सट्रूड करने के लिए आ, ये लगभग छः एम एम है तो 18 में से आ, ये लगभग आपका आठ एक एम एम के आसपास में उठा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर हमें गिवन नहीं है, ठीक है ना। तो ये लगभग आठ एम एम के आसपास है, ऊपर से छः एम एम है। तो हमने ये जितना एक्सट्रूड रखा था तो उसमें से थोड़ा सा लेस कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर हमने ये सिक्स को हमने लेस किया था तो हमारे पास में ये लगभग बारह बचा था, छः सात आठ, हाँ। तो बारह में से हम लोग फर्दर छः को लेस कर लेते हैं तो ये वाला बचेगा अगर हम यहाँ से करते हैं तो, ठीक है ना। ये जो ऊपर का डॉटेड डॉटेड आ रहा है छः है ये, तो इसको हम लोग करते हैं एक्सट्रूड, है ना, क्योंकि यहाँ पे हल्का सा क्लियर विजिबल नहीं है ये। तो स्केच को करते हैं सेलेक्ट। यहाँ पर एक चीज़ और हमें करनी है, ये सर्कल रह गया ट्रिम करना, इसको हम लोग ट्रिम कर लेते हैं। और इसको भी हम लोग ट्रिम कर देंगे। चलिए ट्रिम हो गया, यहाँ से हमारा काम हो गया और फिनिश। यहाँ से हमारा सर्कल गायब हो गया है। हमने जब यहाँ ट्रिम किया था तो ये पूरा का पूरा सर्कल कैसे गायब हो गया? ठीक है, ये यहाँ पर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से एक बार हम इसको ट्रिम करते हैं। हम्म, ये यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। ट्रिम होते ही ये पूरा ट्रिम हो जा रहा है, ठीक है ना। इसको ट्रिम से बचाने के लिए हमें कुछ और भी करना पड़ेगा। इसको मैं फर्दर एक्सटेंड करके देखता हूँ, अगर ये एक्सटेंड हो जाता है तो। नहीं, फिर ये पूरा आगे तक जा रहा है। अब इसको करते हैं ट्रिम।
नहीं, अभी भी बात नहीं बन रही। ट्रिम उठाते हैं, इसको ट्रिम कर देते हैं, फिर इसको ट्रिम कर देते हैं। नहीं, ये नहीं हो रहा है, इसको ट्रिम अंडू ही करते हैं, इसको इतना रहने देते हैं क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा मेरे को प्रॉब्लम लग रही है, पर कोई बात नहीं, हम रीजन बाउंड्री कर्व के ज़रिए इसको कर सकते हैं। तो एक्सट्रूड लेने के बाद यहाँ से हम लोग चलते हैं और इसको रीजन बाउंड्री कर्व लेते हैं और इससे हमारा काम हो जाएगा, ठीक है ना। रीजन बाउंड्री से हमारा काम हो जाएगा और इसको रिवर्स कर लेते हैं और इसको हम लोग छः एम एम के आसपास रख लेते हैं या इसको एट एम एम कर देते हैं। हाँ, ये लगभग एट ही एम एम है। यहाँ पर थोड़ा सा दिखने में प्रॉब्लम है, ठीक है ना। तो ये करने के बाद अब हमें कर देना है, सब्ट्रैक्ट नहीं करना, इसको यूनाइट ही रखना है, ठीक है। और इसको अप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास में ये हो गया। ये बनने के बाद स्केच को मैं करता हूँ हाइड, और स्केच हाइड करने के बाद है ना, ये देखो यहाँ पर हमारे पास में दिया हुआ है एट रेडियस का और फिर यहाँ कोने पे छः रेडियस का फिलेट है। तो फिलेट लेंगे, पहले कर देंगे छः, छः और अप्लाई, और इसके बाद यहाँ पे एट, एट और यहाँ पे अप्लाई, ठीक है। तो हमारे पास ये हो गया। अब इसको हम लोग पैटर्न कर लेते हैं। पैटर्न पहले देखते हैं। पैटर्न यहाँ से हमारे पास ये है, इनको कर लेना सेलेक्ट, ये तीन आपने सेलेक्ट कर लेने हैं और इसको रोट, रोटेट पैटर्न करके देखते हैं सर्कुलर में। और वेक्टर रहेगा हमारे पास में ये, इसके अराउंड मेरे को चाहिए, ठीक है। और ये वेक्टर रहेगा हमारे पास में ये वाला, ठीक है। यहाँ पे चार आ चुके हैं और यहाँ पे फोर है, नाइन्टी डिग्री है और इसको अप्लाई करते हैं। पर जैसा मैंने सोचा था वैसे ही हुआ, यहाँ पे बाकी चीज़ें पैटर्न नहीं हो पाई हैं। तो इसके लिए हम लोग ये काम करते हैं ना, इसको मिरर कर लेते हैं, मिरर ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्योंकि वो पैटर्न नहीं हो पा रहे हैं। तो पैटर्न करने के लिए ना सेंटर में प्लेन क्रिएट कर लेते हैं। डाटम प्लेन में जाना, एक फेस ये और एक फेस ये हो जाएगा, सेंटर में प्लेन आ जाएगा। उसके बाद एक ये फेस हो जाएगा और एक ये फेस हो जाएगा, सेंटर में प्लेन आ जाएगा, ठीक है। ये आपके पास चार प्लेन हो गए। अब आपको वन बाय वन ये तीनों को सेलेक्ट कर लेना है और मोर में जाएंगे ना तो हमारे पास मिरर फीचर आता है। मिरर फीचर लिया और हमें चाहिए प्लेन के ऊपर, तो हमने प्लेन में कर दिया इसको और ओके। ठीक है, एक आ गया। अब चलिए बाकी का एक मिरर फीचर हो गया और ये हमारे दो ब्लेंड हो गए जो ये वाले हैं। ठीक है, इसको भी हम लोग कर देंगे मिरर फीचर। मिरर फीचर में जाएंगे और प्लेन लेंगे और इसको सेलेक्ट करके अप्लाई कर देंगे तो हमारे पास में ये भी आ जाएंगे। ठीक है, तो ये वाला पार्ट हमारा पूरा रेडी हो चुका है। इसके बाद हमारे पास में यहाँ पर रेडियस थ्री का फिलेट है और यहाँ पर रेडियस छः का फिलेट है, ठीक है ना, और यहाँ पर रेडियस वन का है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, फिलेट में चलते हैं और यहाँ पर रख लेते हैं छः का फिलेट। ये वाला है और ये वाला है और अप्लाई। इसके बाद हमारे पास में है थ्री का, तो हम लोग एक थ्री थ्री का यहाँ पर भी और यहाँ पर भी और अप्लाई। ठीक है, उसके बाद हमारे पास में बहुत छोटा सा फिलेट है एक एम एम का, तो यहाँ पर भी फिलेट हम लोग यूज़ करेंगे वन एम एम का। तो ये वाला और ये वाला। चलिए इसके बाद हम लोग अपना ये वाले दो सर्कल क्रिएट कर देते हैं। स्केच में चलते हैं या फिर आप यहाँ से जाइए होल में जाइए, होल फीचर में जाइए। ये एक तीन रेडियस का होल है, पाँच डायमीटर का एक ये होल है, ठीक है ना, एच एट है। तो यहाँ से अगर हम होल सीरीज़ में जाएंगे तो यहाँ से आपको एच का तो कुछ मिलेगा नहीं, ठीक है। और अगर हम इसमें चलते हैं थ्रेडेड होल में, तब भी यहाँ पर एच का आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। और यहाँ से अगर क्लियरेंस में चलते हैं तो भी नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, ठीक है ना। एच एट तो है ही नहीं हमारे पास में, तो कोई बात नहीं, इसको हम जनरल साइज़ में लेकर इसको हम लोग फाइव डायमीटर का कर देंगे। फाइव डायमीटर का करने के बाद आपको एक होल स्पेसिफाई करना है, यहाँ पर आप स्पेसिफाई कर दीजिए। चलिए अब इस पॉइंट को डायमेंशन करते हैं। यहाँ से यहाँ तक है ये पंद्रह का, तो यहाँ से चलते हैं रैपिड डायमेंशन, यहाँ से यहाँ तक पंद्रह का लीनियर, और यहाँ से हो गया पाँच।
और ये आपका यहाँ पर होल क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, इसको थ्रू आउट बॉडी कर देना, ये पूरा कट जाएगा। चलिए ये आपका हो गया। अब इसको हम लोग मिरर कर देते हैं और मिरर करने के लिए ये वाला प्लेन भी मेरे को शो करना होगा, ये वाला प्लेन भी मेरे को यहाँ से शो करना होगा जो मैंने क्रिएट किए थे। सिंपल होल में जाएंगे, मिरर फीचर में जाएंगे, यहाँ से मोर में मिरर फीचर और यहाँ से सेलेक्ट प्लेन और ये वाला प्लेन आपका सेलेक्ट होगा और अप्लाई, वो क्रिएट हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, फिर नीचे जाना है, मिरर और सिंपल होल दोनों को सेलेक्ट करके एग्जिस्टिंग प्लेन ये वाला आपको सेलेक्ट करना है। ठीक है ना, आपके दोनों यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे और आपका काम यहाँ पर हो जाएगा। बाद में इन्हें आप कर दीजिए हाइड। तो आप देख सकते हो हमारे पास में एक ये मॉडल क्रिएट हो गया है। बाकी एक बार इसको क्रॉस चेक कर लेते हैं, बिल्कुल ऐसा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर रखा हुआ है, ये कुछ इस तरीके से आपका रखा हुआ है। ठीक है ना, तो मॉडल हमारा पूरा क्रिएट। आ, इसके अंदर अभी अगर आप एक चीज़ और देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको कुछ फिलेट दिए हुए हैं। ठीक है ना, यहाँ पर भी फिलेट है और यहाँ पर भी फिलेट है। एक बार हम इसको क्रॉस चेक करते हैं क्या फिलेट है वो, अगर हमें यहाँ पर गिवन है तो हम एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हमें गिवन तो नहीं है कि कितना फिलेट है, यहाँ पर तो नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है। ये यहाँ पर सिर्फ एक वन एम एम का फिलेट दिया हुआ है, तो मेरे हिसाब से वन एम एम के ही होने चाहिए सारे, क्योंकि यहाँ पर हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा है। अगर आपको नज़र आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ठीक है ना, चलिए कोई बात नहीं, हम यहाँ रेडियस वन का फिलेट ले लेते हैं और यहाँ पर इसके जो ये सारे पॉइंट्स हैं इनको हम लोग फिलेट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, राइट क्लिक रिफ्रेश, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, सॉरी इसको दोबारा से करते हैं, इसको वन एम एम रखेंगे, ये वाला पार्ट, ये वाला और ये वाला, अप्लाई। ठीक है, ये आपका हो गया। फिर से ले गया और ये वाला पार्ट, ये अंदर का ये वाला पार्ट पूरा हो जाएगा, ये वाला पार्ट पूरा हो जाएगा और ये वाला पार्ट पूरा हो जाएगा, ठीक है ना। तो हमारे पास में ये पूरा अंदर से फिलेट हो चुका है। तो अभी एक बार देख लीजिए कुछ यहाँ पर रहता है क्या। हाँ जी रहता है, क्योंकि ये वाली एजेस भी फिलेट है। तो दोबारा से फिलेट लेते हैं। तो इस तरीके से आपको मॉडल बनाते हुए ना पूरा चेक कर लेना है अच्छे से कि कहीं कुछ छूट तो नहीं रहा है, क्योंकि ये बहुत बारीक बारीक सी जो ये फिनिशिंग होती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो इनको आपको करते रहना है, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमने कर दिया फिलेट और यहाँ पर इसको हमने कर दिया ओके। चलिए हमारे पास में ये भी सारा हो चुका है। अब और इसके अंदर क्या है, बाकी तो और कहीं नहीं है। बाकी हमने लगभग लगभग जहाँ पर फिलेट देना था हमने दे दिया और हम इसी के साथ हमारे पास में ये मॉडल रेडी हो गया है। तो अगर आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा है तो please like and subscribe our channel. देखिए छोटा सा मॉडल था, यूँ तो बनाने को इसे कोई भी एक्सपर्ट बना सकता है आराम से, लेकिन ये बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो बिल्कुल अभी सीख रहे हैं, उनके लिए ट्यूटोरियल बहुत अच्छा है। और चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you.